Hello students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो आज की जो सबसे महत्वपूर्ण न्यूज़ है BTEUP की तरफ से, वो ये है कि आप लोगों का अपडेटेड जो टाइम टेबल है परीक्षा का या जो कार्यक्रम है परीक्षा कार्यक्रम, वो जारी हो चुका है। जी हां बच्चों, अब आपकी परीक्षाएं जो थी वो 7 जनवरी के स्थान पर 25 जनवरी से होना प्रस्तावित हुई हैं। साथ ही विशेष बैक पेपर परीक्षाओं का भी जो परीक्षा कार्यक्रम है वो भी जारी कर दिया गया है। तो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि आपको किस तरीके से अपना जो परीक्षा कार्यक्रम है या विशेष बैक, बैक पेपर परीक्षा कार्यक्रम है कैसे डाउनलोड करना है। इसके साथ में जो नोटिस आई थी उसको भी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो ये बच्चों BTEUP की ऑफिशियल वेबसाइट है bteup.ac.in। इसमें हम नीचे आते हैं, नीचे आप देख पा रहे हैं, आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ करके लिखा है। ये देखिए यहाँ पर बच्चों ये चल रहा है लेटेस्ट न्यूज़ व्यू ऑल। तो ये लेटेस्ट न्यूज़ में आपको बच्चों क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो पूरी जितने भी न्यूज़ होंगी लेटेस्ट वो आपके सामने खुल करके आ जाएंगी। तो ये आप देखिए, सबसे पहले देखिए सबसे ऊपर ही दिया है लेटेस्ट न्यूज़ में विशेष बैक पेपर परीक्षा 2023 हेतु संभावित परीक्षा कार्यक्रम। ये दूसरा दिया है विषम सेमेस्टर जनवरी 2023 हेतु संभावित परीक्षा कार्यक्रम, ये सेमेस्टर सिस्टम के लिए है। और ये विषम सेमेस्टर जनवरी 2023 में विशेष बैक पेपर परीक्षा 2023 हेतु संभावित परीक्षा कार्यक्रम हेतु सूचना। तो देखिए सूचना जो थी वो मैंने आपको पहले एक वीडियो बना करके बताया था, वो वही है, आप लोग देख लीजिए खुद से। तो ये जो देखिए नोटिस है, इसमें जो टाइम टेबल आपका जारी हुआ है ये इसमें दिया है कि आपको चेक कर लेना है। संस्थाओं को कहा गया है कि चेक कर लें, कोई क्लैशिंग हो विशेष बैक, बैक पेपर की जो परीक्षा कार्यक्रम उसके साथ कोई क्लैशिंग हो रही हो तो वो बता सकते हैं। तो ये संस्था तब बताएंगी जब बच्चे भी उनको इन्फॉर्म करेंगे। तो यदि कोई बच्चे का जिसका रेगुलर या फिर विशेष बैक पेपर में कोई भी प्रॉब्लम हो क्लैशिंग की, तो वो अपनी संस्थान में बता देना है 10 तारीख के 10 जनवरी के पहले, और वो संस्थान फिर वहां पर आपको इन्फॉर्म कर देंगी बोर्ड में और उसको ठीक कराया जा सकेगा। अब दूसरे पर आ जाते हैं संभावित परीक्षा कार्यक्रम। देखिए जनवरी से, तो ये देखिए खुल करके आ जाएगा, इसको डाउनलोड कर लीजिए, ये खुल करके आ गया। तो ये आप देख पा रहे हैं बच्चों, लास्ट अपडेटेड कब का है, 5 जनवरी 2023 को ये अपडेट हो गया है और ये आज 6 जनवरी को इसको जारी कर दिया गया है। तो इसमें आप देख पा रहे हैं आपकी जो भी ब्रांच हो आप नीचे करते जाएंगे तो आपको दिखता जाएगा। स्टार्टिंग डेट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सबसे पहला 25 जनवरी से है, उसके बाद 27, 28, 30, 31। तो आपको अपनी ब्रांच में सर्च कर लेना है। सर्च करने के लिए आपको यहाँ पर पीडीएफ में सर्च पर जाना है। सर्च में अपनी जो भी ब्रांच का आपका कोड है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे तो आपको खुल करके आ जाएगा। जैसे थ्री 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 फोर थ्री है, जैसे मान लीजिए, तो 343 आपकी ब्रांच का कोड है, तो यहाँ सर्च कर लीजिए। तो देखिए आगे अभी नहीं आया, फिर नेक्स्ट आ जाएगा। ये देखिए और सर्च करते जाइए, 334 आ गया। ये देखिए थ्री थ्री, सारे जो जितने भी होंगे आपका 343 मैकेनिकल इंजीनियरिंग का है। तो देखिए सारे ये पेपर्स आपके फर्स्ट सेमेस्टर से थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर सभी का आपको सब्जेक्ट इसमें मिल जाएंगे। आप देख लीजिए सारा आपको दिया हुआ है। देखिए 25 जनवरी से आपके प्रारंभ में सभी के, उसके बाद फरवरी तक आपके पेपर होते रहेंगे। तो समय क्या है, टाइमिंग क्या है, सब चीज़ देख लीजिए। कोई प्रॉब्लम आ रही हो, क्लैशिंग की आपको कोई समस्या है, आप तुरंत जो है अपने संस्थान में संपर्क करके वहां बता सकते हैं। विशेष बैक पेपर की बात कर लेते हैं तो हम बैक जाते हैं और बैक जाएंगे तो ये देखिए विशेष बैक पेपर का, बच्चे परेशान थे सर विशेष बैक पेपर कब से होंगे, हम लोग परेशान हैं। कुछ बच्चों की जो विशेष बैक पेपर परीक्षाएं होना है उनको देख लीजिए, ये भी 5 जनवरी को लास्ट अपडेट हुआ है, आप देख पा रहे हैं ये 5 जनवरी को। इसमें सारे जितने भी कोर्सेज हैं, आप इसमें सारे सब्जेक्ट विशेष बैक पेपर में जिस बच्चे का कोई भी जो डिप्लोमा पास आउट हो चुका है और उसके पेपर में बैक रह गई है तो ये उसके लिए सुनहरा मौका है। आप देख लीजिए, उन बच्चों को जरूर अपनी क्लैशिंग देख लेना है कि कोई पेपर किसी के साथ क्लैश तो नहीं हो रहा है। देख लीजिए अपनी ब्रांच का सारे कोड लाइन से हैं, 343 भी है, ये देखिए सारा 344 इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक सारे ब्रांच के दिए हुए हैं, सारे पेपर उसमें होना है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सारे के सारे पेपर्स आपके इसमें होने हैं। तो इस तरीके से आप देख के सारे पेपर अपना देख लीजिए, कहीं भी आपको कोई दिक्कत समस्या आ रही हो तो उसको आप फिर अच्छे से चेक कर लीजिए और जो भी आपको समस्या आ रही हो अपनी संस्थान में इन्फॉर्म कर दीजिए। और सबसे महत्वपूर्ण सभी बातों से ऊपर कि अब बच्चों जी जान से पढ़ाई पर लग जाइए, कहीं पर भी आप हों, ठंड का मौसम है, अपना एक जगह रूम पर शिफ्ट रहिए, जहां आप रहते हैं वहीं अपना बनाइए खाइए, या हॉस्टल में रह रहे हो बना बनाया मिल रहा हो तो खाइए और पढ़िए। इसके अलावा कोई काम मत करिए बच्चों। एक एक समय आपके लिए, एक एक पल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। 25 से स्टार्ट होने का मतलब है कि 2-3 दिन पहले से आपको तैयार रहना पड़ेगा और पूरे सिलेबस आपको रिवाइज करना है। परीक्षा में कई पेपर्स में अभी खुद देख रहा था रेगुलर वाले, बहुत कम गैप है, उतने गैप में आप कोई नई चीज़ नहीं पढ़ पाओगे। जो आप अभी पढ़ लोगे, तैयारी कर लोगे, वो भी की पॉइंट्स आपके पास जो होंगे उनको सिर्फ रिवीजन करने का टाइम आपके पास रहेगा। तो बच्चों सुरक्षित रहिए, ठंड से बचाव भी करना है, बिना किसी शर्मिंदगी के स्वेटर पहनिए, अपना जैकेट पहनिए, टोपा कैप लगाइए, मफलर यूज करिए, अनावश्यक बाहर मत निकलिए और पढ़ाई पर फोकस करिए। सिर्फ आपको पढ़ना है और अच्छे नंबरों से पास होना है। तो ये मेरी आपको शुभकामनाएं हैं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। फिर आपको मोटिवेट करते रहने के लिए, नई नई सूचनाएं देते रहने के लिए आपके पास आता रहूंगा। Thank you very much. पढ़ते रहिए। आप सभी का दिन शुभ हो।